हेलो दोस्तों, क्या हाल है। तो Pradhanpat Waterfall चलिए दिखाता हूँ, जो कि Deogarh में है, संबलपुर से सेवेंटी किलोमीटर डिस्टेंस है।
तो ये आ गया हमारा टिकट, फिफ्टी रुपीज़ ले रहे हैं। और यहाँ पे मेंशन किया गया है कि नहाना मना है, पानी बहुत ही साफ़ है, उसीलिए नहाना मना है। तो हम लोग आए हैं Deogarh डिस्ट्रिक्ट में। तो पहले आपको ये Deogarh का नाम मिलेगा। ये जो वाटरफॉल है ये टाउन के अंदर ही है, एक किलोमीटर डिस्टेंस में है टाउन से, ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, टाउन के अंदर ही है। तो आपको वहाँ पे जाने में, पहुँचने में कोई दिक्कत नहीं होगी और ढूंढने में भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि टाउन के अंदर है तो ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ये हम लोग वाटरफॉल के रोड में जा रहे हैं। तो ज़्यादा डिस्टेंस तो था नहीं, एक ही किलोमीटर का डिस्टेंस था हम जिस लोकेशन पे आए थे। तो लगभग हम लोग पहुंच चुके हैं यहाँ पे। पहले तो आपको राइट हैंड साइड में एक पार्क दिखेगा, तो आप चाहो तो वहाँ पे भी घूम के जा सकते हो या फिर बाद में आप वहाँ पे आके घूम सकते हो। आ, मैं आपको बाद में दिखाऊंगा वीडियो में। ये ये जो पार्क है, यहाँ पे बाइक का पार्किंग है, तो वहाँ पे आप देख सकते हो पार्क। और ये यहाँ पर एक स्टैचू बना है, पार्किंग का कोई इशू नहीं है। और ये आप देख सकते हो ये पिकनिक का पूरा एरिया है, यहाँ पे पिकनिक करने के लिए ही बनाया गया है। और पेड़ बहुत ही बड़े बड़े हैं और बहुत ही खूबसूरत है, नीचे छाँव है और पार्किंग का कोई इशू नहीं है, जैसा कि मैंने आपको बोला था। और अब अगर आप थक भी जाए तो बैठने के लिए भी बहुत सारे जगह है। यहाँ पे गेट लगा दिया गया है ताकि कोई अंदर ना जा सके। यहाँ पे स्वच्छ उड़ीसा का साइन बोर्ड है।
तो जब आप यहाँ पे पहुँचेंगे तो आपको पानी का जो शोर है ना वो सुनाई देगा। बहुत ही क्लीन जगह है और इतना खूबसूरत जगह। इधर पहाड़ है, इधर पहाड़ है, बहुत सारे पेड़ हैं, बड़े बड़े पेड़ हैं, तो आपको बहुत ही सुकून मिलेगा दिल को। बहुत ही खूबसूरत जगह है। तो हर एक पहाड़ चढ़ने के लिए हमारे पास होता है सीढ़ी। तो ये आ गया स्ट्रगल टाइम, सीढ़ी चढ़ने का, सीढ़ी चढ़ना पड़ेगा। छोटा छोटा स्टेप है, अच्छा है, बड़ा नहीं है।
झरने के पास आओगे तो पानी का साउंड तो होगा। तो सुना है कि बहुत ही ऊपर से पानी आता है, तो वहाँ से मोबाइल कैमरे में वो सब कुछ अच्छा नहीं दिखेगा। तो प्लीज़ एक हज़ार Subscribe कीजिए और आप सभी को एक बहुत ही बेहतरीन सुंदर सुंदर क्लिप दिखा सकूं। तो ये लीजिए, हम लोग पहुंच गए हैं।
एक गुफा जैसा बना के यहाँ पे एक आर्टिफिशियल टाइगर को रखा गया है। यहाँ से आप फोटो वगैरह वीडियो वगैरह बना सकते हो, यहाँ पे बनाया गया है इसलिए। और बी केयरफुल, नीचे मत गिरिएगा। तो जैसा कि अब मैंने आपको दिखाया कि यहाँ पे एक टाइगर रखा गया है। और ये रहा हमारा मेन झरना। तो अभी थोड़ा पानी कम है, बारिश का मौसम होता तो बहुत ज़्यादा पानी आ रहा होता। तो बहुत ज़्यादा हाइट है और बहुत ही सुंदर दिख रहा है। तो चलिए मैं आप सभी को नीचे चल के दिखाता हूँ। हालांकि अंदर जाने को अलाउ नहीं है, फिर भी कोशिश करते हैं, पूछ के जाते हैं, अंदर जा सकते हैं तो जाएंगे। तो इस तरफ पानी जाता है। यहाँ पे साइन बोर्ड लगा है, पीने का पानी है तो नहाना मना है, तो प्लीज़ आप इस जगह को गंदा मत कीजिएगा, नहाइएगा नहीं। तो ये लोग फ़ोटो वगैरह ले रहे हैं। और इस तरफ देख रहे हैं आप कितना बड़ा पहाड़ है, तो बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। मोबाइल कैमरे में उतना नहीं दिखेगा, लेकिन चलिए फिर भी हम लोग नीचे चल के देखते हैं। रास्ता है और इस तरफ से पानी जाता है, तो देखते हैं, चलते हैं नीचे। तो यहाँ नीचे जाने के लिए स्टेप्स वगैरह बना है और आप इजीली यहाँ पे नीचे जा सकते हैं। इधर बैठने के लिए भी जगह है और रेलिंग वगैरह है, तो आपको चढ़ने में उतरने में कोई दिक्कत नहीं होगा। और यहाँ पे भी रेलिंग लगा है, अंदर जाना मना है। और यहाँ पे हम लोग खड़े थे जहाँ से हम लोग फ़ोटो वगैरह वीडियो वगैरह ले सकते हैं। तो चलिए अंदर चलते हैं क्योंकि अलाउ है। तो फाइनली हम लोग ये देख रहे हैं कि कितना खूबसूरत है यहाँ का लोकेशन। तो आप देख सकते हैं कि ये पानी कितना खूबसूरत है। यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा साफ़ सुथरा माहौल है। तो प्लीज़ आप जब भी यहाँ पे आए तो कुछ भी गंदगी ना फैलाएं, ये मेरा रिक्वेस्ट है।
तो ऐसा कुछ था Pradhanpat Waterfall. तो यहाँ पे रेलिंग वगैरह लगा है ताकि चलने उतरने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे बेंच वगैरह भी बनाया गया है ताकि अगर आप थक भी जाए ना तो भी यहाँ पे वेट कर सकते हैं थोड़े टाइम के लिए। और इस तरफ आप ऊपर जाएंगे तो जैसे आप वहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं पूरा बेंच स्टाइल में बनाया गया है ताकि आप जब भी थक भी जाएं तो यहाँ पे वेट कर सकते हैं, थोड़ा टाइम स्पेंड कर सकते हैं, अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं। तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई आपको रोकेगा टोकेगा नहीं। तो ये रहा, ऐसा कुछ दिखता है। वहाँ ऊपर जाना है। तो बस ऐसा ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा प्लीज़। और यहाँ पे कुकिंग के लिए भी अलाउ है, तो अगर आप यहाँ पे पिकनिक वगैरह करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। हाँ, लेकिन परमिशन लेके ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मुझे तो ज़्यादा कुछ पता नहीं है यहाँ के रूल्स, तो आप सब कुछ इंक्वायरी कर लीजिएगा। अगर आप थक जाएं तो बैठने के लिए यहाँ पे जगह है, बहुत सारे जगह है, यहाँ ऊपर भी जगह है। तो जिस पार्क के बारे में मैंने बताया था ये रहा वो पार्क। तो चलिए अंदर चल के दिखाता हूँ क्या है। तो राइट हैंड साइड में बच्चों के लिए खेलने की जगह है, लेफ़्ट हैंड साइड में आप अगर थोड़ा टाइम बैठना चाहो, टाइम स्पेंड करना चाहो तो वो है। और पार्क के पास ही वाटर ट्रीटमेंट प्लांट है। तो यहाँ पे बच्चों के खेलने के लिए हर एक चीज़ है। और इधर आप क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हो, बैठने के लिए बेंच वगैरह भी है। और यहाँ पे बहुत ही बड़ा बड़ा I love Pradhanpat लिखा हुआ है। यहाँ पे भी आप फ़ोटो वगैरह ले सकते हो, बैठ सकते हो, टाइम स्पेंड कर सकते हो।
तो ज़्यादा कुछ नहीं है पार्क में दिखाने के लिए। तो अभी हम लोग यहाँ से निकलते हैं और देखते हैं आगे क्या होता है।
ये संबलपुर से नियरली सेवेंटी किलोमीटर डिस्टेंस है। यहाँ पे ट्रेन नहीं आता है, बस आता है। तो आपको नियरेस्ट प्लेस होगा संबलपुर, तो संबलपुर से आप इजीली यहाँ पे Travel कर सकते हो। तो बहुत ही खूबसूरत जगह है। मुझे तो यहाँ का एनवायरनमेंट बहुत ही अच्छा लगा, क्योंकि इतना क्लीन एनवायरनमेंट और कहीं पे भी नहीं मिला मुझे अभी तक। जहाँ पर भी मैं जाता हूँ वहाँ पर भी क्लीन होता है, लेकिन ये थोड़ा हटके है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्लीन है। तो आपको जगह पसंद आया होगा तो प्लीज़ Like share और कमेंट कीजिएगा, ताकि मुझे भी थोड़ा मोटिवेट हो और मैं नया नया जगह एक्सप्लोर खुद भी कर सकूं और आपको मेरे वीडियो के थ्रू भी बता सकूं कि वो जगह कैसा है क्या है, और आपको मेरे साथ Travel करवा सकूं। तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो बहुत ही खूबसूरत जगह है, टाइम स्पेंड करने के लिए इससे अच्छा जगह और कहीं पे भी नहीं है। टाउन से सिर्फ एक ही किलोमीटर डिस्टेंस है, अगर आप चल के भी आना चाहो तो भी आ सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा अगर फैमिली वैमिली के साथ आ रहे हो तो गाड़ी वगैरह लेके आओ। पार्किंग का कोई इशू नहीं है, फिफ्टी रुपीज़ है पार्किंग टिकट एक दिन के लिए है। पिकनिक के लिए भी प्लेसेस यहाँ पे पूरी तरह से, ये जो जहाँ पे मैं अभी खड़ा हूँ आप देख सकते हैं, ये पूरा एरिया पिकनिक के लिए बनाया गया है। यहाँ पे कुकिंग वुकिंग कर सकते हैं, ये अलाउ है आपको। यहाँ पे पानी का कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। और ये जो पानी है, ये पानी झरने का पानी ये डिस्ट्रिक्ट में सप्लाई होता है, तो पानी कितना साफ होगा आप उसी से अंदाज़ा लगा सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको Pradhanpat Waterfall कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, और मेरा एक हज़ार सब्सक्राइबर करवाने में थोड़ा हेल्प करो यार, क्योंकि आगे बहुत सारे ऐसे जगह मैं लाने वाला हूँ जो कि आपने बस सुना होगा और शायद नहीं भी देखा होगा, तो भी मैं आप सभी के लिए एक्सप्लोर करने की कोशिश करूँगा और बहुत ही खूबसूरत वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। तो ये जगह मुझे बहुत ही अच्छा लगा, इतना ब्यूटीफुल सा प्लेस। और बता रहे थे कि Deogarh चारों तरफ पहाड़ है और उसके बीच में Deogarh है, तो बारिश के मौसम में तो और ही ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा होगा। वहाँ पे वाटरफॉल में आप नीचे तक जा सकते हो, लेकिन वहाँ पे नहा नहीं सकते, मुंह नहीं धो सकते, कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो पानी है ये डिस्ट्रिक्ट में सप्लाई हो रहा है, तो बहुत ही ज़्यादा साफ़ है। और एनवायरनमेंट तो इतना साफ़ है, इतना साफ़ है, बाप रे। मुझे तो मतलब मैं एक अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकता हूँ, लेकिन अपने दिल की बात जो है मैं आपको बता नहीं सकता कि कितना ज़्यादा साफ़ है। तो बहुत ही खूबसूरत एरिया है, आप आइए यहाँ पे एक्सप्लोर कीजिए, बहुत ही खूबसूरत जगह है।